Hello everyone and welcome to your own channel Keshav Jha King's LAB. तो जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि हम लोगों ने ये playlist स्टार्ट किया जिसके अंदर हम लोग कर रहे हैं crash course किसका, बीएसटी यानी Business Studies class 12। और हमारा चैप्टर है वो है Chapter 6, जिसका आज हम करेंगे पार्ट 2। पार्ट 1 मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसे देख लेंगे, ठीक है। और बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना वीडियो। तो हमारी लास्ट वीडियो में हम लोगों ने Staffing की मीनिंग पढ़ ली थी। मीनिंग के साथ साथ हम लोगों ने इसके नीड एंड इंपॉर्टेंस भी पढ़ लिए थे। नीड एंड इंपॉर्टेंस के बारे में भी हमने डिस्कशन कर लिया था। साथ ही साथ हम लोगों ने HRM human resource management और HRD human resource department इनके बारे में बात कर ली थी, ठीक है। और हमारा प्रोसेस क्या होता है Staffing का, हमने उसके बारे में भी बात कर लिया था। तो आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट को हम लोग हिंदी में बोलते हैं भर्ती। भर्ती, ठीक है। देखो भर्ती का मतलब ये नहीं होता नौकरी पर रख रहे हो आप, नहीं, पहली बात तो ये समझ लो, रिक्रूटमेंट का मतलब कभी भी ये नहीं होता कि आप नौकरी पर रख रहे हो। रिक्रूटमेंट का मतलब होता है आप लोगों को ये बता रहे हो कि आपके पास जगह खाली है, आपके पास वेरियस पोस्ट पे जगह खाली है, तो आप भर्ती कर रहे हो, यानी लोगों को अभी सिर्फ ये बता रहे हो कि आपके पास नौकरी खाली है, अब वो लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, वो लोग यहाँ पर अपना आवेदन दे सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी, वैसे तो मैं Hindi Medium वालों को भी इस वीडियो से काफी हेल्प हो जाएगी, लेकिन अगर Hindi Medium वालों को प्रॉपर हिंदी में देखना है तो मैंने एक पूरी अलग से एक playlist लास्ट ईयर ही बना दी थी, आप वो उसे भी चेकआउट कर सकते हैं और पूरी प्रॉपर हिंदी में आपको पूरे डिस्कशन वहां पर मिल जाएगी, ठीक है। तो आप वो भी देख सकते हैं आराम से, तो अप्लाई कर सकते हैं। तो जरा देखते हैं इसकी डेफिनेशन क्या है। सबसे पहली चीज तो रिक्रूटमेंट होती क्या है। तो रिक्रूटमेंट may be defined as the process, क्या है ये, एक प्रोसेस है of searching for prospective employees and stimulating, stimulating them to apply for jobs in the organization. मतलब आप क्या कर रहे हो, आप सर्च कर रहे हो आपके प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयज को, आप सर्च कर रहे हो और आप उनको क्या कर रहे हो, अप्लाई करने के लिए, ताकि वो आपकी ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई करें। ये आप उनको क्या कर रहे हो, एक स्टिमुलेट कर रहे हो, एक ऐसी सिचुएशन बना रहे हो जहां पर वो आपके पास जॉब्स के लिए अप्लाई करें, ठीक है। अब क्या है कि इसके लिए पता होना चाहिए कि सोर्सेस ऑफ रिक्रूटमेंट क्या है, यानी कि आप रिक्रूट करोगे लोगों को तो कहां से रिक्रूट करोगे। तो आप दो जगह से भर्ती कर सकते हो, that is internal sources and external sources. Internal sources यानी कंपनी के अंदर से ही आप करते हो, एक्सटर्नल आप कंपनी के बाहर से लोगों को लेकर के आते हो, ठीक है। अगर मैं इसको प्रॉपर हिंदी वैसे मैं यूज करना नहीं चाहता, वरना इसका हो जाएगा आंतरिक भर्ती और बाह्य भर्ती, ठीक है, बाहरी स्रोतों से भर्ती या फिर आंतरिक स्रोतों से भर्ती, बट इतना हिंदी में हम लोग जाते नहीं है। इंटरनल सोर्स मतलब कंपनी के अंदर से, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से, एक्सटर्नल सोर्स यानी ऑर्गेनाइजेशन के बाहर से। ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनल अंदर, एक्सटर्नल बाहर।
तो इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट की अगर हम बात करते हैं तो internal source refer to the inviting candidates from within the organization. Following are the importance source of internal recruitment. यानी कि अगर हम इंटरनल सोर्स की बात करें तो उसका मतलब क्या होता है कि आप ऐसे कैंडिडेट्स को इनवाइट कर रहे हो जो ऑलरेडी आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही है। यानी कि internal source refer to inviting candidates from within the organization, organization के अंदर से ही। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंस है वो हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, मैं आप लोगों को बताना भूलिए कि ये चीज कि हम लोग इसमें जो डिस्कस कर रहे हैं वो सपोर्ट मटेरियल को डिस्कस कर रहे हैं, सपोर्ट मटेरियल डिस्कस कर रहे हैं। सपोर्ट मटेरियल जो कि दिल्ली गवर्नमेंट देती है हमें। क्या है कि मैंने ना पूनम गांधी की बुक पढ़ी हुई है, मैंने आर के सिंगला पढ़ी हुई है, मैंने ओसवाल की बुक पढ़ी हुई है, मैंने यू लाइक पढ़ी हुई है, जो कि हम लोग नॉर्मली पढ़ते ही है। यू सॉरी यू लाइक की ऐसे थोड़ी ना स्पेलिंग, यू लाइक पढ़ी हुई है, और भी कई सारी बुक्स मैंने अपने पीजीटी एक्सपीरियंस में पढ़ी हुई है। बट मुझे यही लगा कि अगर मुझे शॉर्ट टर्म में अच्छे नोट्स चाहिए तो सपोर्ट मटेरियल में काफी अच्छे नोट्स दे रखे हैं Business Studies के, इसीलिए मैं यहाँ से ये करवा रहा हूँ आपको, ठीक है। काफी अच्छे नोट्स है ये। तो आप कैसे कर सकते हो, सबसे पहली चीज तो आप ट्रांसफर कर सकते हो। ट्रांसफर यानी एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हो। दिल्ली में है मुंबई भेज दो, है ना, दिल्ली में है मुंबई भेज दो, या फिर कोई आपके रीजनल ऑफिस में बंदा है उसे मेन हेड ऑफिस में भेज दो। Transfer. It involves the shifting of an employee from one job to another, from one department to another, or fr-, or from one shift to another shift. यानी कि आप ये हो सकता है कि किसी की पहले मॉर्निंग में शिफ्ट हो, आप उसे इवनिंग में दे दो, ये भी क्या हो गया, ट्रांसफर हो गया एक तरीके का। आप एक जॉब से दूसरी जॉब पे भेज दो, रीजनल ऑफिस से हेड ऑफिस भेज दिया, एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में भेज दो, पहले सेल्स डिपार्टमेंट में थे अब मार्केटिंग में आ गए, ठीक है। तो चाहे आप डिपार्टमेंट चेंज करो, चाहे आप प्लेस चेंज, जॉब चेंज करो, चाहे आप शिफ्ट चेंज करो, कुछ भी चेंज करते हो तो ये क्या कहलाएगा आपका ट्रांसफर। सिंपल। प्रमोशन, ये तो देखो ऐसी ऐसा वर्ड है जो सबको पता है, मेरे पापा को प्रमोशन मिला, चाचा को मिला है, मैं उनको प्रमोशन नहीं मिला। प्रमोशन मतलब क्या, जिस जॉब पे आप हो आप उससे हायर पोजीशन पे जा रहे हो, यही प्रमोशन होता है, ठीक है। तो it refers to shifting an employee to a higher position carrying higher responsibilities, prestige, facilities and pay. यानी किसी इंसान को एक स्टेज से उठा करके दूसरे स्टेज पर रखना, यही क्या कहलाता है, हायर स्टेज पर, लोअर नहीं, हायर स्टेज पर रखना, ये क्या कहलाता है, प्रमोशन। इसमें क्या होगा, जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे थी उससे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, तो जितना पे यहाँ पर था उससे ज्यादा पे होगा, है ना। जितनी इज्जत यहाँ पर थी, जितनी रिस्पेक्ट यहाँ पर थी, उससे ज्यादा रिस्पेक्ट भी आपकी यहाँ पर होगी। क्लियर? जैसे कोई टीचर है, वो पहले टेंथ तक पढ़ा रहा हो, फिर वो ट्वेल्थ में पढ़ाने लगे, क्या होगा, उसकी इनकम बढ़ेगी, है ना, उसकी प्रेस्टीज बढ़ेगी, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी बढ़ेंगी, तो कई सारी चीजें होती है, ठीक है।
ले ऑफ, ले ऑफ का बेसिकली मतलब क्या होता है कि आपने कहते हैं वर्कर्स को हटा दिया था, जब आपके पास काम की जरूरत आई तो आपने उनको टेम्पररी वर्कर्स को वापस बुला लिया, ठीक है। यानी आपके कुछ टेम्पररी वर्कर्स है, आप उन्हें तभी बुलाते हो जब आपके पास वर्कलोड ज्यादा होता है। तो to recall the temporary workers for work is called lay off who were temporarily separated from the organisation due to lack of work. यानी ऐसे वर्कर जब कंपनी में काम होता है तो आप उन्हें बुला लेते हो, कंपनी में काम नहीं होता तो उनको वापस भेज देते हो। तो ये हमारे क्या कहलाते हैं, टेम्पररी वर्कर्स, और इन्हीं को बुलाने का जो प्रोसेस है वो क्या कहलाता है, ले ऑफ, ठीक है। आई होप इजीली समझ में आ गया होगा। एडवांटेज क्या है इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट की? अगर मैं इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट के एडवांटेजेस की बात करूं कि खासियत क्या है, तो सबसे पहली बात क्या होती है, क्योंकि मेरे को अब एक सीधी सी बात है, मैं ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा हूँ, मुझे पता है अगर मैं यहाँ अच्छा काम करूंगा तो मेरे को प्रमोशन मिलेगा, मुझे और ज्यादा अच्छी जगह ट्रांसफर मिल सकता है, तो मैं अच्छे से काम करूंगा। सो दैट मीन्स इसमें क्या होता है, एम्प्लॉयज जो होते हैं वो मोटिवेट होते हैं टू इंप्रूव देयर परफॉर्मेंस, ठीक है। दूसरा, इंटरनल रिक्रूटमेंट जो है वो सिंप्लीफाई करता है process of selection and placement. अब मैं जिस स्कूल में पढ़ा रहा हूँ, जैसे मैं पीजीटी कॉमर्स के तौर पे पढ़ा रहा हूँ जिस स्कूल में, ठीक है, वहां के टीचर को पता है, वहां के स्टाफ को, वहां के मैनेजमेंट को मेरे बारे में, मेरे बिहेवियर के बारे में, मेरे वर्क के बारे में पता है, तो उनके लिए इजी हो जाएगा सिलेक्शन प्रोसेस में करना। अगर वो मुझे किसी हायर पोजीशन पे भेजना चाहते हैं तो, तो वो क्या कर जाएगा, उनके लिए थोड़ा ईजी हो जाएगा। पर बाहर से किसी इंसान को लेकर के आते तो उन्हें उन्हें भी समझना पड़ेगा, ठीक है, मेरे साथ उनका एक्सपीरियंस बन चुका है, तो ये क्या करता है, सिंप्लीफाई करता है process of selection and placement, ठीक। No wastage of time on employee training and development, ठीक है, क्योंकि वो उन्हें प्रमोट ही तभी करेंगे जब उन्हें पता होगा। अब वो मेरे को एम ही प्रमोट थोड़ी ना कर देंगे, वो तभी मुझे प्रमोट करेंगे जब मैं उस काम को कर, करने का प्रैक्टिस कर चुका हूँ, तो मेरी ऑलरेडी ट्रेनिंग हो चुकी है, मेरी डेवलपमेंट ऑलरेडी हो चुकी है, बस अब वो मुझे पोजीशन दे रहे हैं, उस जगह पे ट्रांसफर कर रहे हैं या पोजीशन दे रहे हैं। तो इसका मतलब क्या होगा, कोई वेस्टेज ऑफ टाइम नहीं होगा। अगर कोई नया इंसान आएगा तो उसे ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, उसको डेवलप करवाना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप जॉब्स को इंटरनली लाते हो तो कंपनी के लिए बहुत चीपर हो जाता है। चीपर इसलिए हो जाता है क्योंकि उन्हें ऐड नहीं देना, उन्हें अलग से इंटरव्यू नहीं करवाना, उन्हें ऐसा कोई प्रोसेस नहीं रखना, तो वहां पर क्या हो जाता है, ये काफी ज्यादा चीपर हो जाता है, सस्ता हो जाता है, ठीक है। वहीं पर अगर मैं लिमिटेशंस की बात करता हूँ तो लिमिटे अब सीधी बात है, अगर कुछ खासियत है तो कुछ इसकी सीमाएं भी होंगी। क्या सीमाएं हैं, क्या लिमिटेशन है इसकी? एक सिंपल सी बात समझो कि इसमें क्या होता है, induction of fresh talent is reduced, यानी आपकी कंपनी में जो लोग पहले से काम करते आ रहे हैं सिर्फ उन्हीं की ग्रोथ हो रही है। तो जो न्यू लोग हैं, जो हमारे देश में अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है, इसीलिए तो है ना, क्योंकि न्यू लोगों को जॉब की जगह ही नहीं मिल पा रही है। ज्यादातर लोग इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट पे जाते हैं, तो उससे फ्रेश टैलेंट जो है वो रिड्यूस हो जाता है कंपनी में, इंडक्शन हो ही नहीं पाता, उसका इंट्रोडक्शन कंपनी में हो ही नहीं पाता है, ठीक है।
The employ may become lethargic. Lethargic का मतलब हो जाता है यानी आलसी हो जाएंगे, जो लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं ना वो कुछ लोग आलसी भी हो जाएंगे। देखो स्टार्टिंग में कोई काम करेगा, जैसे कि मान लो कि पर ईयर जो है, पर ईयर मैं एक सिंपल सी बात बताता हूँ, आता है हमारा टीचर ऑफ द ईयर का एक निकल के आया, ठीक है, ठीक है, टीचर ऑफ द ईयर कौन है। मैंने फर्स्ट ईयर मेहनत की, लेकिन मुझे पता चला कि यार नहीं, मैनेजमेंट का जो खास इंसान है उसी को अवार्ड मिल गया। दूसरे ईयर मेहनत की, लेकिन फिर लगा कि नहीं यार उसी को दे दिया। तीसरी ईयर मेहनत की, तब भी मेरे को लगा कि नहीं यार मेरे को नहीं दे रहे, ये तो अपनी जान पहचान वालों को ही दे रहे हैं। कई मैनेजमेंट में ऐसा हो सकता है। तो फोर्थ ईयर में क्या करूंगा, मैं लेदर्जिक हो जाऊंगा, अबे क्या ही काम करना, ये तो ये लोग हमें देते तो है नहीं। फोर्थ ईयर में क्या हो जाऊंगा, लेदर्जिक हो जाऊंगा। तो एम्प्लॉय क्या हो जाएगा, एम्प्लॉय लेदर्जिक हो जाएगा, उनके बीच से कंपटीशन खत्म हो जाएगा, ठीक है। यही अगला पॉइंट भी है कि स्पिरिट ऑफ कंपटीशन जो है एम्प्लॉयज के बीच वो क्या हो जाएगा, हैम्पर्ड हो जाएगा, बेकार हो जाता है, ठीक है। और कभी कभार ये इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि लोग एक दूसरे की बुराई तक करने लग जाते हैं, दोनों तरीके से खराब होता है, ठीक है। Frequent transfer of employees may often reduce the productivity of the organisation. यानी एक ही इंसान है, उसको कभी तुम इधर ट्रांसफर कर रहे हो, फिर कहीं और ट्रांसफर कर रहे हो, फिर कहीं और ट्रांसफर कर रहे हो, फिर कहीं और ट्रांसफर कर रहे हो, तो वो इंसान एक जगह जब टिक के काम ही नहीं कर पा रहा है तो वो अपना आउटपुट कैसे दे पाएगा। तो इससे क्या होता है, इससे कंपनी की प्रोडक्टिविटी जो होती है वो रिड्यूस हो जाती है, ठीक है। वही अगर हम लोग एक्सटर्नल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट की बात करें तो एक्सटर्नल सोर्स का मतलब क्या हो गया कि भैया कंपनी के बाहर, आपकी organisation, outside of organisation, simple सी भाषा में outside of organisation. When the candidate from outside the organization are invited to fill the vacant job position, then it is known as external recruitment. यानी जब आप ऐसे लोगों को अप्लाई करवाते हो अपनी कंपनी में जो कि कंपनी में पहले काम नहीं करते थे, आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन थे, तो वो क्या कहलाता है हमारा एक्सटर्नल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट। अब इसके कुछ खास मेथड है जिनसे हम लोग करते हैं। एक आप लोगों ने सीखा ही होगा, सुना ही होगा, कैंपस रिक्रूटमेंट। यानी इंस्टीट्यूट और कॉलेजेस ऑफ मैनेजमेंट जो है, ये टेक्नोलॉजी जो है, वहां पर बहुत ज्यादा एक पॉपुलर सोर्स होता है ये recruitment for technical and professionals and managerial jobs. यानी क्या होता है, बड़ी बड़ी कंपनी जो होती है, या कंपनी वर्ड अच्छा नहीं लग रहा, चलो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो कहाँ आ जाती है, कॉलेज कैंपस में, ठीक है। कॉलेज कैंपस में वो लोग लोगों, लोगों का क्या लेते हैं, इंटरव्यू लेते हैं, और वहां से कैंडिडेट्स जो होते हैं, जो स्टूडेंट्स होते हैं, उनको वो लोग सेलेक्ट करते हैं। तो ये होता है हमारा कैंपस वाला, ठीक है। Many big organization maintain a close link with them and recruit qualified personnel for various jobs. ठीक है, आपने आजकल ये भी सुना होगा कि हम आपको प्लेसमेंट देंगे। कई सारे ट्रेनिंग सेंटर है जो कहते हैं हम आपको प्लेसमेंट देंगे। तो कोई सिखाने वाला इंस्टीट्यूट प्लेसमेंट कब देता है, जब उसके पास कैंपस रिक्रूटमेंट होती है, यानी उसके यहाँ से लोग आके नौकरी पर रखते हैं लोगों को, ठीक है।
Second, management consultant and placement agencies. कई सारी ऐसी एजेंसीज ही होती हैं जहां पर आप जाते हो कि भाई मुझे नौकरी चाहिए, कहीं पर नौकरी हो तो मुझे बताना, इसके लिए वो आपसे एक फीस लेते हैं। इसी को हम लोग management consultant and placement agencies कहते हैं। So management consultant help the organization to recruit a technical professional and managerial personnel. They specialize in middle level and top level executive placement. They maintain data of person with different qualification and skills. Placement agency compile biodata of a large number of candidates and recommend suitable names to their clients. They charge fee for their services. यानी अगर कंपनी को कभी कभार क्या होता है, कंपनी चाहती है कि भाई हमें चाहिए, तो वो ऐसे कहा जाता है कि प्लेसमेंट एजेंसीज के पास जाएगी कि आपके पास क्या ऐसे लोग हैं। कंपनी प्लेसमेंट एजेंसी के पास जाएगी, प्लेसमेंट एजेंसी ने क्या किया हुआ है, आपसे डाटा लिया हुआ है और वो डाटा वो कंपनी को सेंड कर देगी। इससे क्या होगा, कंपनी को मिल जाएंगे। देन एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस होते हैं। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज भी एक बहुत जरूरी चीज है। जैसे ये तो सारे प्लेसमेंट एजेंसी हो गई प्राइवेट, गवर्नमेंट वाली जो होती है वो किसकी होती है, employment exchange. Employment exchange run by government help to match personal demand and supply by serving as a link between job seeker and employers. यानी जो लोग नौकरी देना चाहते हैं और जो लोग नौकरी करना चाहते हैं उनके बीच ये एक लिंक का काम करता है। ठीक है, ये अनस्किल्ड और स्किल्ड दोनों टाइप के ऑपरेटिव जॉब्स के लिए अच्छी है, आप यहाँ पर कर सकते हो। फिर कंपनी एक और काम करते हैं, दैट इज एडवर्टीजमेंट। वो न्यूज़पेपर, जनरल, टेलीविजन, इनमें क्या करती है, ऐड देती है, जिसे आप पढ़ते हो, आप अप्लाई करते हो। बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब्स के लिए आती रहती है एडवर्टीजमेंट, प्राइवेट जॉब्स के लिए आती रहती है। तो most of the senior position of industry and commerce are filled by this method. Advertisement in newspaper और trade journals is generally used when a wider choice is required. The practice of telecasting of vacant post over TV, जैसे Doordarshan and other channel, is gaining importance these days. तो हम डिजिटल होते जा रहे हैं, तो आप लोगों को पता ही है ये। देन उसके बाद देखता है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में क्या होगा, जैसे आप लोगों ने देखा होगा walk in interview. Walk in interview, इसमें इन्होंने बेसिकली क्या किया, अपने ऑफिस के बाहर या अपनी कंपनी के बाहर एक डेट दे दी कि इस डेट में ये डॉक्यूमेंट लेकर के ऑर्गेनाइजेशन में आ जाना, साथ ही साथ हम लोग क्या कर लेंगे, आपका इंटरव्यू ले लेंगे और देख लेंगे क्या काम है क्या नहीं करेंगे। तो a notice is placed on the notice board of the enterprise specifying the details of the job available, यानी कौन सी जॉब अवेलेबल है। Job seeker assemble outside the premises of the organization on the specific date, यानी एक डेट बता दी जाएगी। Selection is done on the spot, यानी उसी जगह पे तुरंत सिलेक्शन हो जाएगा, आपको ज्यादा रुकने की जरूरत नहीं, उसी टाइम पे हैंड टू हैंड सिलेक्शन हो जाता है। The practice of direct recruitment is followed usually for casual vacancies. Permanent vacancy के लिए नहीं, कैजुअल वैकेंसी के लिए बहुत ज्यादा चलता है। अनस्किल्ड और सेमी स्किल्ड जॉब में such worker are known as casual workers, ठीक है, क्योंकि इस कैजुअल वर्कर्स को नॉर्मली डेली वेज बेसिस पे हमें दिया जाता है।
ये जो हमारा ये डायरेक्ट है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, इसकी सुटेबिलिटी वहीं पर है अगर हम कैजुअल वैकेंसीज भरना चाहते हैं, या फिर जब वहां पर क्या है रश ऑफ वर्क है, ठीक है, और कोई परमानेंट वर्कर जो है वो एब्सेंट है, तो वहां पर आपको कुछ दिनों के लिए कोई इंसान चाहिए, तो वहां पर ये चीज बड़े अच्छे से काम करती है। फिर बाकी लेबर्स के लिए आपके पास लेबर कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, ऐसे कई कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं जिनके अंदर पचास लेबर सौ लेबर होते हैं, आप उन्हें कॉल कर देते हो, आपको कितने लोगों की जरूरत है वो भेज देते हैं। Labour contractors who are themselves employee of the organisation maintain close contact with labours. On payment of commission they provide, uh, they can provide the required number of unskilled workers at short notice. यानी अगर आपको शॉर्ट नोटिस में ज्यादा लोग चाहिए तो आप इन लोगों से बात करो, ये पचास सौ लोग आपको अरेंज करके दे देंगे, बदले में आपसे कमीशन लेते हैं। देन आता है कैजुअल कॉलर्स। एक कंपनी क्या करती है, एक डेटाबेस रखती है, किसका, अनसोलिसिटेड एप्लीकेंट्स का, यानी ऐसे लोग जो काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, और जब या जिनकी उन्हें जरूरत हो सकती है। जैसे ही कंपनी में वैकेंसी आती है वो तुरंत उन्हें कॉल कर लेते हैं कि भैया हमारी कंपनी में इस चीज की जो जॉब है आ सकते हो आप। इससे एडवांटेज ये होती है कि ये cost of recruiting workforce in comparison to other sources, यानी रिक्रूटमेंट की जो कॉस्ट है वो काफी कम हो जाती है इसमें, बाकी में काफी कॉस्ट ज्यादा होती है, इसमें काफी कम कॉस्ट हो जाती है। बाकी इसके कुछ और भी तरीके हैं, जैसे रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉय, यानी आपका बाहर का कोई इंसान है, कोई इंसान है जो कंपनी में काम नहीं करता, लेकिन कंपनी में काम करने वाला जो मैनेजर है वो क्या कर रहा है, वो उसको रेकमेंड कर रहा है कि आप उसको लेके देखो वो अच्छा काम करता है। तो many firm encourage their employee to recommend the name of their relatives and friends for employment. Such applicants are likely to be good employees because their background is sufficiently known. आप अगर जाते हो कई सारे कॉल सेंटर में होता है, वो रेफरेंस मांगते हैं कि आप किसके रेफरेंस से आए हो, तो वो आपका जो रेफरेंस दे रहा है वो कंपनी को रेकमेंड कर रहा है आपके लिए, तो रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉय, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर नाइन, जो पॉइंट नंबर नाइन है वो है वेब पब्लिशिंग। इंटरनेट आज की डेट में आप लोगों को पता ही है, तो ये कॉमन सोर्स ऑफ इंटरनेट बन चुका है, चाहे नौकरी डॉट कॉम है, शाइन डॉट कॉम है, लिंक्डइन है, इंडीड है, कई सारे हैं, ठीक है। बहुत सारी वेबसाइट्स है जो कि इसी चीज़ का काम करते हैं कि आप वहां पर जॉब सीकर्स और जॉब प्रोवाइडर्स आते हैं और वो एक दूसरे को जॉब की ऑफर देते हैं एंड सिलेक्शन करते हैं, ठीक है। तो ये थे हमारे नौ तरह के एक्सटर्नल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट। अगर मैं बात करता हूँ कि इसके मेरिट, इसके फायदे क्या है, तो सबसे पहली बात तो क्वालिफाइड पर्सनल आते हैं। देखो आप बाहर से जब किसी इंसान को रिक्रूट कर रहे हो ना, तो आप पहले ही उसके लिए बना देते हो भाई इसके अंदर ये ये क्वालिटी होनी चाहिए, ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो जो आएगा वो क्वालिफाइड इंसान ही आएगा। By using external source of recruitment, the management can attract qualified and trained people to apply for the vacant jobs in the organization. दूसरा वाइडर चॉइस। अब आपकी कंपनी में पचास लोग हैं जिनमें से दस मैनेजर है, तो आपकी चॉइस भी तो दस की ही हो गई ना।
है ना। लेकिन जब आप कंपनी के बाहर कर रहे हो तो आपके पास चॉइस बहुत ज्यादा है, 500 लोग, 1000 लोग, कितने भी लोग कर सकते हैं। तो the management has wider choice in selecting the people for employment. Then बात आती है फ्रेश टैलेंट की। अगर आप कंपनी के अंदर से लेकर के आ रहे हो तो फ्रेश टैलेंट का इंडक्शन खत्म हो जाएगा, लेकिन अगर आप एक्सटर्नल सोर्स से लेकर के आते हो तो एक वाइडर रेंज है, न्यू ब्लड है, एक फ्रेश टैलेंट आप लेकर के आ सकते हो। और फोर्थ होता है competitive spirit. If a company taps external source the staff will have the compete with the outsider outsiders. यानी कि अगर बाहर से आप किसी को लेकर के आ रहे हो तो जो कंपनी में बहुत टाइम से लोग लगे हुए हैं उनको क्या करना पड़ेगा, उनको थोड़ा सा कंपटीशन का लेवल अपना बढ़ाना पड़ेगा, वरना उन, आप उनको भी डर रहेगा कि भाई उनकी नौकरी हटा के दूसरे को दिया जा सकता है बाहर वाले को। तो एक ये भी चीज होता है, कॉम्पिटिटिव स्पिरिट भी होती है। लेकिन जहां कोई मेरिट होती है वहां डीमेरिट या लिमिटेशन भी जरूर होती है, कोई ना कोई प्रॉब्लम भी जरूर होती है। तो क्या होता है, पहली बात तो डिससेटिस्फैक्शन अमोंग एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज। जो लोग पहले से काम कर रहे हैं वो तो ये सोचेंगे ना यार काम तो हम करते हैं, हमने इस कंपनी को इतने साल दे दिए, ना तो हमारा प्रमोशन कर रहे हैं, ना हमारी इनकम बढ़ा रहे हैं, जब भी कोई नया जगह खाली होती है तो ये तो बाहर से बुला लेते हैं लोगों को। तो उनका क्या होगा, वो डिससेटिस्फाई हो जाएंगे। Recruitment from outside may cause a dissatisfaction among the employee. They may feel, may feel that their chance of promotion are reduced. दूसरी बात यह है कि एक्सटर्नल सोर्स हमेशा कॉस्टली होता है, इसमें बहुत पैसा लगता है क्योंकि आप एडवर्टाइज करते हो, आप टेस्ट अलग अलग तरह के रखते हो, तो कई सारी चीजें होती है, कॉस्टली प्रोसेस होता है। और तीसरा ये काफी लेंदी प्रोसेस भी होता है, ठीक है, it takes more time than internal source of recruitment. जैसे कि आपने कई गवर्नमेंट जॉब्स वाले में देखा होगा कि फॉर्म भरा दो साल पहले, एक एग्जाम अभी हुआ, एक अगले तीन साल बाद होगा, पता नहीं छह साल सात साल बाद रिजल्ट निकलेगा, कब निकलेगा, तो ये एक लेंदी प्रोसेस होता है, ठीक है। तो रिक्रूटमेंट का प्रोसेस हमारा यहाँ खत्म हो चुका है। नेक्स्ट प्रोसेस होगा हमारा सिलेक्शन का, जो कि होगा पार्ट थ्री के अंदर। मैं वीडियो ज्यादा लंबी नहीं करना चाह रहा हूँ, इसीलिए वीडियो को यहीं एंड करते हैं। तो अगर आपके पास मेरे लिए कोई भी एडवाइस है, कोई भी सजेशन है, कोई भी आपको पास कंप्लेन है, या कोई आपकी विश है कि मैं वो टॉपिक पढ़ाऊं, कौन सा टॉपिक पढ़ाऊं या किन चीज़ों को डिस्कस करूं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि मैं उसके ऊपर वर्क कर सकूं। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और साथ साथ मेरा चैनल सब्सक्राइब भी करें ताकि आपको भी सपोर्ट मिले, मुझे भी सपोर्ट मिले और ऐसी वीडियोस जो है मैं लगातार लाता रहूं, ठीक है। बाकी be healthy, stay safe and thank you for your time.